नीट परिक्षा में हुई कथित गडबडी सहित प्रदेश की बिगड़ती कानून व्यवस्था और अन्य अव्यवस्थाओं के विरोध में आज कांग्रेस ने कोटा में हल्ला बोल जंगी प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन में PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली, पूर्व मंत्री अशोक चांदना, कांग्रेस नेता, प्रहलाद गुंजल सहित, कई बड़े नेता और हजारों की संख्या में कार्यकरता मौजूद रहे। सरकिट हाउस रोड पर हुई सभा के बाद कार्यकरता रेली के रूप में कलेक्टरी सरकिल पहुँचे और कलेक्टरेट पर घुसने का प्रयास किया। लेकिन मौके पर मौजूद पुलिस कर्मियों ने सभी को बाहर ही रोक लिया। इस दौरान पुलिस और कार्यकरताओं के बीच धक्का मुक्की देखने को मिली। वहीं भीड को तीतर बितर करने के लिए पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। जिसके बाद कांग्रेस के बड़े निताओं ने अपनी गिरफतारियां दे दी। नालिया में दो नालिया। हाडोती की खबरों से हर समय अपडेट रहने के लिए यूटूब पर सब्सक्राइब करें हाडोती न्यूज और प्रेस करें बैल आइकन को